ये bihar और jharkhand की स्पेशल रेसिपी है, इसको बोलते हैं dhuska और इसको बनाना बड़ा आसान है और बहुत टेस्टी लगती है। तो ये ले लिया है मैंने चावल, कोई भी जो आप रेगुलर चावल खाते हैं, चने की दाल और उड़द दाल। तो उड़द दाल हम थोड़ी कम क्वांटिटी में लेते हैं। इन सबको अच्छे से धो के और हम भिगो के रख देते हैं करीब मतलब दो तीन घंटे के लिए, जिससे भीग जाए सब चीज़ अच्छे से। और फिर हम इसका बनाएंगे एक बारीक सा पेस्ट। तो इसको जब पीसने पीसने के पहले इसका पूरा पानी निकाल देंगे धो के, और फिर हम एक मिक्सर ग्राइंडर में अदरक इसके साथ ले लेते हैं, थोड़ी सी हरी मिर्च और थोड़ा सा पानी। तो एक बढ़िया सा पेस्ट रेडी करेंगे। तो देखिए इस तरह से पेस्ट बन गया है और इसको हम कम से कम दो घंटे के लिए ढक के रख देंगे। बहुत ज़्यादा हमें फर्मेंट नहीं करना है। ये रेसिपी जब मैंने फ़र्स्ट टाइम अपने घर में बनाई थी ना, तो सबको काफ़ी पसंद आई थी। तो चलिए तब तक इसकी सब्ज़ी बना लेते हैं। तो कढ़ाई में तेल डाल के जीरा डाल दिया है और प्याज काट के डाल दिया है। अब प्याज जब थोड़ी सी इसमें कुछ मसाले डाल देते हैं, बेसिक मसाले जैसे कि धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर और ज़रा सा गरम मसाला, और हम डाल देंगे साथ में कटे हुए टमाटर। अच्छा, आपको यदि टमाटर इसमें नहीं पसंद है तो आप अमचूर डाल के भी बना सकते हैं, बड़ा अच्छा लगेगा। टमाटर जब पक गए ना तो इसमें हम अदरक लहसुन को कूट के वो डाल देंगे। और मैंने रात में चने भिगो के रखे थे, तो चने को अच्छे से धो लिया है और आलू को छील के काट दिया है। तो ये अभी बॉईल नहीं किया है, ऐसे ही डाल देंगे। नमक डाल दिया और ये कच्ची कैरी, अभी आम का सीज़न है तो इससे खट्टापन बहुत अच्छा आता है, सब्ज़ी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो ये डाल दीजिए। और अब हम इसमें डाल देंगे पानी, जितना आपको ग्रेवी चाहिए उसके अकॉर्डिंग पानी डालेंगे। तो पहले सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक दो मिनट इसको भून लीजिए तो थोड़ा सा अच्छा टेस्ट आ जाता है। और फिर हम इसमें पानी डाल देंगे जितनी आपको कंसिस्टेंसी चाहिए ग्रेवी की। और फिर इसको सबको कुकर में डाल के हम प्रेशर कुक कर लेंगे। और देखिए ये दो घंटे हो गए हैं, काफ़ी बढ़िया हो गया है। तो अब हम इसमें भी कुछ चीज़ें डाल देते हैं, जैसे कि नमक डाल देते हैं। देखिए सब्ज़ी में भी नमक है तो इसमें बहुत ज़्यादा नहीं करिएगा। हल्दी और लाल मिर्च और ज़रा सी हींग, और इसको बढ़िया से फेंट लेंगे। तो ये हल्का हो जाता है ना, तो बहुत अच्छे फूले फूले से ये धुसके आते हैं। अब तेल गरम कर लीजिए और उसमें इस तरह से चम्मच से डाल दीजिए, तो ये बहुत बढ़िया से ये पूड़ी जैसा फूली फूली सी पूड़ी जैसे बन जाते हैं। तो दोनों साइड से बढ़िया सा गोल्डन कलर आने के बाद इसको निकाल लीजिए। और इसको खाने की एक ही शर्त है कि गर्मा गर्म निकलते जाए ना फ्राई होके, और उसको खाते जाइए क्रिस्पी क्रिस्पी। कोई भी रेसिपी आप तक लाने के पहले उसको मैं बना के पहले श्योर होती हूँ और फिर उसका बेस्ट वर्जन आपको प्रेजेंट करती हूँ। तो ये रेसिपी मुझे बहुत पसंद आई और यदि आपने कभी इसको ट्राई नहीं किया तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। यदि आपको रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। और यदि फेसबुक पेज से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा।